हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कच्चे आम की खट्टी मीठी चटनी बनाएंगे, जैसे शादी पार्टियों में मिलती है। चलिए बनाते हैं। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए चटनी बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमने कच्चे आम अच्छे से साफ़ कर लिया है और छील के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। देखिए इस तरह से पीसेस कर लेना है। अब हम एक पैन ले लिए हैं, उसमें दो चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं। तेल भी गर्म हो चुका है। अब एक छोटी चम्मच कलौंजी डाल देते हैं। कलौंजी को अच्छे से तड़कने देते हैं। एक छोटी चम्मच सौंफ डाल देते हैं। दोनों चीज़ें अच्छे से पका लेते हैं और जो हमने कच्चे आम काट के रखे हैं उनको डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम स्वादानुसार आधी छोटी चम्मच नमक डाल देते हैं। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और अच्छे से फिर एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और ढक के थोड़ी देर पका लेते हैं। अब हम ढक देते हैं। पाँच मिनट बाद चेक कर लेते हैं। देखिए आम अच्छे से पक चुके हैं। अच्छे से चला देते हैं और अब मैश कर लेते हैं। ऐसे ही दबाते हुए मैश कर लेना है। देखिए पानी भी एकदम ख़त्म हो चुका है। अब हम थोड़ा सा गुड़ डाल देते हैं और आधी कटोरी चीनी डाल देते हैं। अब अच्छे से चला देते हैं। चीनी डालने से शाइनिंग बहुत अच्छी आती चटनी में और गुड़ से कलर अच्छा आता है। दोनों चीज़ें डालने से चटनी बहुत अच्छी लगती है, टेस्ट बढ़ जाता है। अब हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट लिए हैं, उनको भी डाल देते हैं। आप इनके बगैर भी बना सकते हैं। अब हम एक बार फिर अच्छे से चला देते हैं। गैस का फ्लेम लो ही रखिएगा। अब हम फिर ढक देते हैं।
अब हम फिर एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए गुड़ और चीनी अच्छे से गल चुका है और चीनी अपना पानी छोड़ दी, इसलिए चटनी पतली दिख रही है। अब हम थोड़ा सा ऑरेंज फ़ूड कलर डाल देते हैं, जो शादी पार्टियों में हलवाई भी डालते हैं। इससे कलर बहुत अच्छा आता है और देखने में सुंदर लगती है चटनी। अब हम फिर एक बार अच्छे से ढक देते हैं, फिर चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी चटनी थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है। अब एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं। धनिया को अच्छे से रोस्ट कर लिया है, इससे चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अब हम फिर एक बार अच्छे से चला देते हैं और ढक देते हैं जिस जिससे चीनी अच्छे से पक जाए और चटनी भी अच्छे से गाढ़ी हो जाए। देखिए हमारी चटनी लगभग तैयार हो चुकी है, कितनी अच्छी लग रही है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देते हैं, इसको रख देते हैं ढक के। ये ठंडी होगी तो और भी गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इंडक्शन पर से उतार लेते हैं चटनी और थोड़ी देर ठंडी होने के लिए रख देते हैं। देखिए ठंडी हो चुकी है चटनी, कितनी अच्छी गाढ़ी हो चुकी है, कितनी अच्छी लग रही है, जैसे शादी पार्टियों में मिलती है। आप इसको एक महीने के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती है। सफ़र में भी ले जा सकते हैं, इसको पूड़ी पराठा के भी साथ खा सकते हैं या फिर समोसा के साथ खा सकते हैं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।